ये कता सुनने में काफी अजीब लगती है क्योंकि इस कहानी में काफी सारी चीजे रूपक है यानि कि ये कहानी कहती कुछ और है और इसका अर्थ है कुछ और इस कहानी में मनुश्य राक्षस के से बन जाता है वो बताया गया है इस कहानी में लत अडिक्शन के बार में बताया गया है इसके लक्षन क्या है और इस कहानी के अंत में इससे बाहर कैसे आना है वो भी बताया गया है तो एक ब्रहामन कन्या थी उनका विवाह उनके पिता ने एक ब्रहामन युवक से करा दिया विवाह के पश्चात वो स्तरी भोग विलास में डूब गई यानि कि धन, दोलट, लगजरी ये सब उसकी इच्छा पूर्ण करते करते उसका पती मिर्त्यू को प्राप्थ हो गया परुन्तु उस्तरी की भूग नहीं मिटी अब उसका पती मिर्त्यू को प्राप्थ हुआ है अब पती नहीं रहा अब वो मुक्त है लालाच के कारण वो वैश्चा बन गई उसके माता पिता ने उसे घर से निकाल दिया और वो स्तरी जंगल में चली गई उस्तरी को जंगल में एक शूदर मिला शूदर ने उस्तरी को पानी की इच्छा की अब वो दोनों एक साथ रहने लगे वो शूदर उस्तरी की हर इच्छा पूर्ण करता एक दिन वो शूदर कुछ कारण वर्ष कही पर काम पर चला गया अब उस्तरी को भूक लगी थी तो उस्त्री ने तलवार से आंगन में बंधे बचडे को मार डाला और उसका मास खाने लगी और ऐसे ही उस्त्री ने जीवन भर पाप किये और मृत्यों को प्राप्थ हो गई अगले जन्नम में वो नेत्रहिन पैदा हुई और उसको एक तोचा रोग था जिसका कोई इलाज नहीं था इसी वज़े से लोग उससे दूर भागते थे एक दिन उस्त्री ने देखा कि कुछ श्यू भक्त सदाशिव के गुनों का गान करते हुए गोकर्न जा रहे हैं वो उस्त्री उनके पीछे पीछे जाने लगी गोकर्न में पहुचने के बाद वो भूकी प्यासी भटकने लगी भीक मागने लगी भीक मांगते मांगते वो उस्त्री एक बनिये के पास जा पहुची उस बनिये ने उस्त्री के जोली में बेल के गले की मंजरी डाल दी उस्तरी ने उसके जोली से मंजरी निकाली और उसने फेक दी और कहने लगी मैं भूकी हूँ मैं इसका क्या करूँ सोभागय वर्ष वो मंजरी शिवलिंग पे जागिरी अंजाने में ही उस्तरी से शिवजी की सेवा हो गई यानि कि उसने मंजिरी फेकी और उस शीवलिंग पे जागिरी फिर उसके बाद वो भूकी थी यानि कि वरत वो भूकी थी इसी वज़े से वो रात भर सो नहीं पाई यानि कि जागरन फिर उसके बाद उस तरी को शीवलोक में स्थान मिला कहानी का फ्याजीब है न अब इसका अर्थ जान लेते हैं अब आपको करना ये है कि अपने आपको उस्त्री के जगव पर रख कर इस कहानी को समझना है इस कहानी को सुनना है ये कहानी एक स्त्री की है जो सुख ढूंड रही है और उसे नहीं पता कि सुख कहा से प्राप्त करते हैं और एक बार उस्त्री ने वस्तु को प्राप्त किया जिसे उसे खुशी महसूस हुई इसी वज़े से उस तरी को ऐसा लगता है कि इस अंसार में सुख का साधन वस्तू ही है उस तरी के जीवन में सिर्फ उसका पती ही था जो उसकी हर इच्छा पूर्न करता था वो उसे प्रेम करता था परंतु लालच में आकर उस सुख के कारण वो कभी भी ये नहीं देख पाई और उसने अपने पती को खो दिया उसी तरह से अगर आप भोतिकवादी बन जाएंगे तो आपके आजुबाज जो लोग आपसे प्रेम करते हैं वो लोग भी चले जाएंगे फिर भी उस तरी को कोई फरक नहीं पड़ता क्योंकि उस तरी की तरह आपके शरीर को नियंतरन आपके इच्छाय करेंगे आप जो भी कर्म करोगे वो आपके हातों में नहीं होगा वो आपके इच्छाओं के हातों में होगा उसके बाद वो स्तरी धर्म को त्याग देती है, अपने दाइत वो को त्याग देती है यानि कि वो वैश्या बन जाती है, वो आपने आपको बेचने लगती है परन्तु सवाल यह है कि लोग अडिक्शन में, लट में फस्ते क्यूं है और इससे बाहर क्यूं नहीं आना चाते, और क्यूं नहीं आ पाते देखिए मैं उधारन से समझाता हूँ अपको भी उधारन ले लेजिए, मैं यहाँ पर एक बच्चे का उधारन लेता हूँ जो गेम खेलता है, उससे अडिक्ट हो चुका है तो कोई भी वेक्टी ज्यान प्राप्त करता है, फिर मेहनत करता है, त्याग करता है उसके बाद उसे फल मिलता है, उसके बाद खुश ही मिलती है पर उन्तु यहाँ पर एक ऐसा वेक्टी है, जो गेम खेलकर ही खुश है उस बच्चे को उस व्यक्ति को जो सुक इतनी सारी परिश्रम करने के बाद मिलने वाला था वो सुक उस बच्चे को पहले ही मिल रहा है इसी वज़े से वो बच्चा सोचता है कि मैं इतनी मेहनत क्यों करूँ मुझे तो सुक इसमें ही प्राप्त हो रहा है तो यही addiction है लोग मदीरा और बाकी सब चीजे क्यों ग्रहन करते हैं क्योंकि जो सुक उनको मेहनत करने के बाद मिलने वाला था वो सुक इस छोड़ी सी चीज से ही उनको पहले ही मिल रहा है परंतु उस तरी को उस व्यक्ति को नहीं पता कि उसका भविश्यक खतरे में है जिस ऐसा इसलिए हो रहा है कि भारत में नेतिक शिक्षा पर उतना ध्यान नहीं दिया जाता और माता-पिता भी अगर कोई बालग गलती करता है तो उसको थपड़ मार कर शांत कर देते हैं उसको कभी नहीं बताते कि तुने जो गलती की है वो क्यों गलत है फिर उस कहानी में उ स्तिरी को उसके माता पीता घर से निकाल देते हैं और वो स्तिरी जंगल में चली जाती है जंगल अस्तिरता को दर्शाता है जिसे जंगल में जो पशू पक्षी प्रानी होते है उनका जीवन अस्तिर होता है कभी खाना मिलता है कभी नहीं मिलता इस जगह पर कभी ये जानवर राज़ करता है कल कोई दूसरा प्रानी आता है और वो वहाँ पर राज़ करने लगता है कभी इसके साथ संबंध बनते है कभी उसके साथ संबंध बनते है तो जंगल काफी अस्थिर होता है इसी तरह से हमें ये बताया जा रहा है कि जो लोग भोतिक वादी होते है उनका जीवन भी जंगल की तरह होता है अस्थिर होता है अब आप बोलोगी कि इन लोगों को पता नहीं चलता कि वो गलत मार्ग पर चल रहे है यही चीज इस कहानी में आगे बताई गई है कि वो ब्रामन कन्या जंगल में जाती है और वहाँ पर उसको एक ऐसा विक्ति मिलता है जो शूदर जाती का है वो एक ऐसा विक्ति है जो उस्तरी की तरह ही है वो पुरुष उस्तरी के भाती ही है इसी वज़े से वो दोनों एक साथ रहने लगते हैं इससे हमें ये बताया जा रहा है कि ज्यादतर लोग इससे बाहर नहीं आ पाते क्योंकि उनको पता ही नहीं होता कि वो गलत काम कर रहे हैं क्यों क्योंकि वो व्यक्ति ऐसा सोचता है कि ये लोग भी वही कर रहे हैं जो मैं कर रहा हूं अगर ये चीज गलत होती तो ये लोग भी नहीं करते इसका मतलब मैं जो कर रहा हूं वो सही है यानि कि उस व्यक्ति को पता ही नहीं चलता कि वो गलत काम कर रहा है फिर कहाने में आगे क्या बताया गया कि वो जो पुरुष था वो कुछ कारण वर्ष चला जाता है अब उस्त्री को भूग लगी थी इसी वज़े से वो उस्त्री तलवार लेकर आंगन में बंधे बचडे को मार देती है और उसका मास खाने लगती है अब इसका क्या अर्थ हुआ इससे हमे ये बताया जा रहा है कि उस व्यक्ति से उसको सुक देने वाली चीज़ को अगर छीन ली जाए तो वो पागल हो जाता है वो अपना आपा खो देता है और वो व्यक्ति उस चीज़ को पाने के लिए दूसरों को मारने के लिए भी तयार हो जाता है दूसरों को शररिक ले लगती है इस तरह से वो मनुष राक्षस बन जाता है यानि कि मनुष राक्षस अडिक्षन के कारण ही बन जाता है अब वो स्त्री अगले जनम में नेत्रहिन पैदा होती है और उसको तवचा रोग था यहाँ पर ऐसे जीवन जिने वाले लोगों का परिनाम बताया गया ह कि ऐसे लोग नेत्रहिन होते है यानि कि वो जीवन में क्या कर रहे हैं क्यू कर रहे हैं उनको नहीं पता होता उनका कोई भविश्य ही नहीं होता और उस्त्री को तवचा रोग था इसी वज़े से लोग उससे दूर चले जाते थे इसी तरह से लोग उस मनुष से दूरी ब गान कर रहे होते हैं, वो गोकर्ण जा रहे थे, शीव जी के गुनों का गान, यानि कि यहाँ पर अगर अडिक्षन से बाहर निकला एक अच्छा जीवन चाहिए, तो शिवजी की तरह जीवन जीए, क्या सन्यास लो, सब को त्याग दो, नहीं, शिवजी के गुनों का गान, यानि कि शिवजी के तरह रहिए, मैं समझाता हूँ, अब शिवजी के कहानी के बारे में जान लेते हैं, शिवजी पहले-पहले अके अकेले तपस्या करते थे, क्यूं? क्यूंकि शिव जी ने पहले ही संसार को परक लिया था, कि संसार में सिर्फ दुख ही है, इसी वज़े से वो संसार को त्याग देते हैं, वो अकेले रहने लगते हैं, अब शिव जी कहा पर रहते हैं, केलाश पर, मुझे ये बताईए कि के सबजी उग़ती है तो शिवजी खाते क्या है शिवजी को भूख ही नहीं लगती फिर पारवती जी शिवजी के जीवन में आती है और उनसे कहती ही की दुख का हल त्याग नहीं है आपके पास शक्ति यह उससे संसार में परिवर्तन लाईए संसार की मदद कीजिए तब शिवजी काशी जाकर लोगों की मदद करते हैं फिर शिवपरान में जलंधर की जो कहानी है उसमें हमें बताया गया ही कि शिवजी के आजू-बाजू सेकडो काम धिनू है कल पे थिरू है तो शिवजी इसका करते क्या है तो शिवजी इस सबसे पहले संसार को परकते हैं कि संसार में काफी दुख है उसी तरह से आपको भी दुख को जाना होगा आपको ऐसी जगव पर जाना होगा यानि कि भारत में इसी कई जगा है जहापर ऐसे लोग रहते उनके पास काफी दुख है किसी के पास हाथ नहीं है, किसी के पास पेर नहीं है, धन नहीं है, भूके है वहाँ पर जाकर आपको उनसे मिलना है, उनके दुख को जानना होगा आपको महसूस करना होगा, आपको समझना होगा कि आप कितने नसीब वाले हैं उसके बाद शिवजी तपस्या करने बेट जाते है यानि कि यहाँ पर हमें ये बताया गया है कि सबसे पहले हमें थोड़ा अकेला रहना होगा अपने आपको जानना होगा ग्यान प्राप्त करना होगा मैं संसार में किस थरह से परिवर्टन ला सकता हूँ ये जानना होगा अब माता शक्ती शिवजी से क्या कहती है कि आपके बास जो शक्तिया है उससे संसार में परिवर्तन लाइए यानि कि उन शक्तियों से हमें संसार में परिवर्तन लाना चाहिए संसार की मदद करनी चाहिए और हमें सुख लोगों की मदद करने में ही डूढना चाहिए और इसी थरह से संसार में अपनी पहचान बनाईए ऐसा कुछ कीजिए जिससे आपको लोग मरने के बाद भी याद रखे फिर जलंधर की कहानिय में हमें बताय गया है कि शिवजी के आजू बाजू सेकडो काम धिनू है कलप धिरू है अब शिवजी उसका क्या करते हैं क्योंकि शिवजी को भूख ही ने लगती उनकी खुशी किसी वस्तू पर निरधारित नहीं है और ये कलप धिरू काम धिनू ये तो इच्छाय पूर्ण करती है शिवजी के आजू बाजू काम धिनू कलप धिरू क्यों है वो इसलिए इससे हमें ये बताया जा रहा है कि संसार में परिवतन लाने के लिए लोगों की मदद करने के लिए हमें कुछ साधनों की अवशक्ता है अब भूलोक में कल्पतिरू, कामधिनों की तरह ऐसी कौन सी चीज़े जो हर इच्छा पूर्ण कर सकती है धन यानि कि धन कमाना गलत नहीं है इन सन्या से उन्हीं ये बात फैला दी कि लक्षमी गलत है, लक्षमी बुरी है नहीं हम प्रवर्ति मार्ग पर चलते हैं, हम संसार में परिवर्तन लाते हैं और उसके लिए सबसे महत्वपूर्ण चीज़ क्या है? धन यानि कि धन कमाईए और सबसे पहले अपने परिवार का भविश सुरक्षित कीजिए और बाकी बचे हुए धन से संसार में परिवर्तन लाइए लोगों की मदद कीजिए तो शिवजी इस कल्प थिरू काम धिनु से लोगों की इच्छा पूर्ण करते हैं और उसमें सुक ढूंडते हैं जब आप लोगों की मदद करेंगे उनकी खुशियों को महसूस करोगे उनके मुस्कुराते चेहरों को देखोगे तब आपका मन अपने आप लोगों की मदद करने में खुशिया ढूंडने लग जाएगा और यह अपने आप हो जाएगा अब कहानी में वो स्त्री गोकरने के यहाद जाती है वहाँ पर वो भूकी प्यासी भटकती है और भीक मागने लगती है भीक मांगते मांगते वो बनिये के पास जाब पहुचती है बनिये ने उस्त्री के जोली में मंजिरी डाल दी उस्त्री ने मंजिरी को फेक दिया और अंजाने में वो शीवलिंग पे गिर गया फिर उसके बाद वो भूकी थी यानि कि अंजाने में उसे वरत हो जाता है भूकी के कारण वो रात भर सो नहीं पाई यानि कि अंजाने में वो जागरन कर लेती है, उसने ये सारी चीजे अंजाने में की, फिर भी उसको शीव लोक में स्थान मिला, क्यों? इसका क्या आर्थ हुआ? इसे हमें ये बताया जा रहा है कि जो लोग addicted होते हैं, जो भोतिक वादी होते हैं, उन लोगों को इस कारियों को करने में पहले-पहल सुख प्राप्त नहीं होगा, वो लोग दान करने जाएंगे, उनको लगेगा कि इसमें तो कोई मजा नहीं, इसी तरह से आपको भी लगेगा, पर उन्तु फिर भी आपको वो चीजे करनी है, धीरे-धीरे आपका शरीर, आपका मन, उन सब चीजों में सुख ढूनने लगे और आपको शीव लोग में स्थान मिलेगा, यानि कि आपका जीवन सुखी हो जाएगा, आपकी खुशियां किसी भी वस्तु पर निर्धारित नहीं रहेगी, वस्तु से याद आया, सनातन धर्म में एक और कहानी है, जिसमें विशाक्त संभंध, यानि कि टॉक्सिक आया नमहा.